है एवरीवन वेल्कम पैक तो माई यूटूब चैनल सो कैसे हैं आप होप सो कि आप सो बहुत अच्छे होंके तो यह हम लोग आगे अपनी कार में तो कहां जा रहे हम लोग तो यह आपको व्लॉग में ही पता चलेगा तो व्लॉग में कंटिन्यू बने रहे हैं वीडियो को गट देखिए और जो भी चैनल पे नए हैं जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दे से चैनल को सब्सक्राइब करिए सो फैनली हम लोग आ गए हैं वहां जहां को आना था सो यह है जेकिट टेमपल आफ कानपूर जोड़ी का ज्यादा फेमर्स है और यह राधा क्रिश्नाजी का मतलब मंदीर है और जो यहां का लोकेशन है ना तो क्या ही बताऊं आप सब खुदी देख लेजिए वीडियो में कि मतलब कितना प्यारा है कितना मतलब सुंदर से्फीन सब दrench सकते हैं और हम लोग फैक साइट से एंटर हुए क्योंकि वहां से रास्ता है और आगे की तरफ से जब आप जाते हैं तो हाँ परकिंग वगरा की आपको मतलब facility मिल जाती है सो आप सबने जो भी देखा वो सब बैक साइड से जब आप अंदर आते हैं तो वहां से यहां तक मतलब मंदिर के पास तक का सीन है सो यह देख सकते हैं मंदिर के हाइट वगरा सब कुछ कितना अच्छा सा मतलब हर एक चीज बनाए गया है और इस मंदिर की सबसे खास बात यह है कि यहां का जो नाइट का सीन होता है न वो काफी मतलब देखने लायक होता है बहुत ही सुन्दर होता है क्योंकि लाइटिंग में गरा काफी अच्छी होती है नाइट में यहां पर और रिफ्लेक्शन में गरा कुछ है मतलब ऐसा बनाए गया है कि उपर मतलब जो हाइट है ना मंदिर के उपर वहां पर गौड़ जी की फोटोस वेगरा मतलब बहुत ही अच्छी मतलब देखती है और इस टेंपल की सबसे खास बात यह है कि यह जो टेंपल है वो पंच तत्व से बनाई गई है हम लोग आ गए है आगे की तरफ और आगे की तरफ बहुत ही बड़ा सा पार्क बना हुआ है आप सब देख सकते हैं कि अच्छी मतलब देख सकते हैं कि अच्छी मतलब देख सकते हैं कि अच्छी मतलब देख सकते हैं और थोड़ा मुबाइल वगर आलाउड नहीं है इसलिए फोन नहीं ले जा सकते हैं बड़ कोई नहीं जो भी होगा पॉसिपल आपके साथ जरू शेयर करेंगे वीडियो इंच्छी करिया आप लोग मंदिर के अंदर आप कुछ भी नहीं ले जा सकते हैं कुछ भी अलाउड नहीं यहां पर फोन वगरा कुछ भी नहीं वह सब आपको गेट पर ही मतलब रखवा दीते हैं सब कुछ भी अंदर ले जाना अलाउड नहीं करतें इसलिए मतलब आपको नहीं दिखा सकते हैं अंदर का कुछ भी शिन बट बाहर से इतना भी पॉसिबल था आपके शार शेयर कर रहे हैं आप लोग को ये वीडियो पसंद आएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए वीडियो को लाइक करना ना भूले और ज्यादा ज्यादा शेयर करिए और प्लीज गाय चैनल पर जो भी नए हैं जोनोंने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि मेरे वीडियो के आने वाले सारी अपडेट आपके पास सबसे पहले पहुंचे यहां पर गार्डन वागर भी काफी सुंदर सुंदर बनाए गये हैं आप टाइम स्पेंड कर सकते हैं अपने फैमिले के साथ यहां पर जाकर और सच में यहां पि मतलब इस ताइम पीतनी गर्मी है मतलब टेंप्रेचर जो है नोब 45 47 तक उसकी अब भूबी कभी कभी चला जाता है इतनी गर्मी में मतलब बाहर जाने के तो बिल्कुल इच्छा नहीं होती बट मंदिर जाना था उस दिन तो इसलिए ह लोग चले के काफी दिनों के बाद गये थे और सोचा आपके साथ काफी दिनों से कोई व्लाग भी शेयर नहीं किया है तो उसी बहाने एक व्लाग भी शेयर हो कितना अच्छा है मंदिर की अंदर से जो हाइट है वो काफी ऊची है जिसकी वज़े से हवा और मतलब रोशनी वगरा लाइट वगरा काफी आसानी से पड़ती है अंदर और मंदिर के अंदर पाँच मंदिर बनाए गए हैं जिसमें सबसे पहले अगर आप अंदर होते हैं सबसे पहले राधा क्रिशनी जी की मूर्ती है सो काफी सुन्दर मंदिर है सो हम लोग के दर्शन मंगेरा हमने कर लिए हैं अब हम लोग निकल रहे हैं यहां से यह भांजा जिसने अंजल को पकड़ रखा है यहां से वहां दावड रहे थी इसलिए इसने पकड़ रखा है इसको सो हम लोग अब यहां से निकल रहे हैं सो यह देखिया यह जामून का पेड़ है तो काफी सारे ब्लैक बेरिस में लगे हुए हैं यह देखिये कुछ पके हुए भी हैं बहुत सारे लगे थी हैं हाँ पे और मैंगोज ट्रीज भी हैं जो काफी सारे मैंगोज लगे हुए हैं बड़ तोड़ना अलाउट नहीं है आप तोड़नी सकते बड़ दो नहीं हैं यहां पर हम लोग आगए अपने कार में और ऐसे ही और व्लॉक्स और वीडियो के लिए प्लीज मेरे चैनल को सब्स्राइब करिये और प्लीज वीडियो को लाइक किया करिये और अपने फैमिले यान फ्रेंज के शार जरू शेयर करिये तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई गैश टेकर स्यू सून थेंक यू पर वाचेंग झाल